दोस्तों नमस्कार, आपने देखा जो 11 महीने से किसान आंदोलन चल रहा था, आज मोदी जी ने कह दिया है कि जो कृषि कानून थे वो हम वापस ले रहे हैं। इसी मुद्दे पर बातचीत करेंगे। आज हमारे साथ सपा के पूर्व मंत्री Rampal Rajvanshi जी हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सर, जिस तरीके से आज तीनों काले कानून वापस हो गए हैं, क्या कहेंगे इस पर?
आज एक साल से अधिक समय बीत गया है। किसान, नौजवान, बेरोजगार आज धरने पे बैठा था अपनी मांगों को लेकर। जो किसान आज तमाम किसानों की मौतें हो गई हैं जो धरने पे थे, तमाम लाठी चार्ज हुआ, तमाम जेल गए, तमाम लोगों के साथ घटनाएं दुर्घटनाएं हो गई हैं। आज मोदी जी ने यही बात कल हमारे किसान नेता कह रहे थे कि ये काला कानून है, ये काला कानून वापस लो मोदी जी। तो मोदी जी कह रहे थे और केंद्रीय सरकार के मंत्री कह रहे थे काला कानून है क्या, और जब काला कानून क्या है इस पर लेकर आज एक साल तक हमारे किसान नेताओं ने अपनी जान की बाजी लगाकर ठंड में, बारिश में और भूखे प्यासे आज उन्होंने धरना प्रदर्शन देकर किसानों की लड़ाई जीती है। मैं उनको बहुत बहुत किसानों को धन्यवाद देता, देता हूँ।
लेकिन कुछ लोग कहते थे ये छप्पन इंच का सीना है, ये किसानों के आगे नहीं झुकेंगे।
अब ये कि छप्पन इंच का सीना तो आप लोगों के सामने झुक गया है, ये छप्पन इंच का है कि तीन इंच का है? ये सरकार ऐसी सरकार आई है जो काला कानून लाकर लेके किसानों की दमन करना चाहती थी। आज भारतवर्ष के अंदर जितने हैं प्राइवेट सेक्टर में दे दिया है, चाहे वो रेल विभाग हो प्राइवेट सेक्टर में दे दिया है, जहां से केंद्र सरकार को लाभ हो रहा है, लाभ पहुंच रहा है, वो वो चीज़ें वो प्राइवेट सेक्टर में दे रहे हैं। नौकरियां कहाँ रखी हैं? ये कह रहे थे खाते जो खुलवाए थे और कह रहे थे सबको तीन तीन लाख रुपया उनके खाते में जाएगा, पंद्रह पंद्रह लाख खाते में जाएगा, कहीं एक के खाते में गया है। आज हमारा जो किसान है, नौजवान है, बेरोजगार है, मारा मारा घूम रहा। कोरोना कालकाल में जो दुर्दशा हुई है, कहाँ से दिल्ली से दौलताबाद तक किसान, नौजवान, बेरोजगार, मजदूर पैदल जाकर अपने घर पहुंचा है।
अच्छा, एक बात बताइए, उत्तर प्रदेश 2022 का चुनाव भी आ रहा है, क्या इसी से डर गए हैं कि किसान नाराज है, वोट नहीं मिलेगा, डर के कारण ये कानून वापस ले लिया गया है?
ये उत्तर प्रदेश में ही चुनाव नहीं हो रहा है, ये चुनाव भारत वर्ष का भाग्य तय करेगा। उत्तर प्रदेश का चुनाव ये बिहार नहीं है, बंगाल के चुनाव हुआ, ये बंगाल का चुनाव नहीं है, ये उत्तर प्रदेश का चुनाव है। उत्तर प्रदेश का चुनाव भारत के भाग्य को लिखता है, भारत की लोकसभा को लिखता है, भारत के सांसद को बनाता और बिगाड़ने का इसमें इसमें साहस है, इसलिए डरे हुए और पाँच प्रांतों में चुनाव हो रहा है, केवल उत्तर प्रदेश में नहीं हो रहा है, आपके उत्तरांचल में हो रहा है, उत्तरांचल में भी चुनाव है 2022 में, उत्तर प्रदेश में भी चुनाव है 2022 में, पंजाब में भी 2022 में चुनाव है, पाँच प्रांतों में चुनाव ये 2022 में होने जा रहा है। इसलिए केंद्र सरकार घबराई हुई है, मोदी सरकार घबराई हुई है। आपने अभी देखा होगा लखीमपुर का किसानों के ऊपर एक गृह राज्य मंत्री के बेटे ने गाड़ी दबंगई के गुंडई करके किसानों पर चढ़ा दिया और जिसमें तमाम किसानों की मौत हो गई है। और गृह राज्य मंत्री भारत सरकार उनको हटाने को राजी नहीं हुई है। ये छोटी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है। एक देश के प्रधानमंत्री के साथ में मंत्रिमंडल में हो और राज राज मंत्री का दर्जा हो, गृह राज्य मंत्री हो और उसका बेटा इस तरीके की गुंडई और दबंगई किसानों पर चलाए, गोली चलाए और उनको रौंदे, मारे, ये दुर्भाग्य बस नहीं, ये देश का दुर्भाग्य है। ये केंद्र सरकार ऐसी सरकार है जिसने हमेशा दमन किया है।
अच्छा, जिस तरीके से लगातार 11 महीने से कह रहे थे कि काले कानून है, काले कानून है, क्या मोदी जी की समझ में 11 महीने बाद आया कि काले कानून है?
नहीं, मोदी जी के समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि मोदी जी ने सारे विभाग प्राइवेट सेक्टर में दे दिया है। इसी तरीके से जो किसान की जमीनें थी उनको भी प्राइवेट सेक्टर लोगों को देना चाहते थे कि किसान तो जमा नाम बनी रहेगी, उसकी मलकियत तो रहेगी, मगर जो हम कहेंगे हम ठेके पे लेंगे, जो हम कहेंगे फसल वही बोई जाएगी। ये है काला कानून। इसलिए मोदी जी के अब समझ में नहीं आया, समझ में मोदी जी के समझ कर ही उन्होंने नोटबंदी की थी, समझ में ही किसानों के साथ में अत्याचार किया था, उनके साथ में काला कानून लाए थे। अभी लाल किले के अंदर कहा था उन्होंने, उनका उन्हीं के आदमियों ने दंगा किया, हर जगह दंगे भड़काते हैं। ये दंगाई सरकार ही दंगाई है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार दंगा सरकार पार्टी है।
Akhilesh Yadav भी लगातार किसानों के लिए आवाज उठा रहे थे, क्या लगता है Akhilesh Yadav की आज जीत हुई और जो किसान है वो Akhilesh Yadav जी के साथ आएँगे?
ये जीत Akhilesh Yadav की समाजवादी पार्टी की ये जीत नहीं हुई है, ये किसान की जीत हुई है, नौजवान की जीत हुई, बेरोजगार की जीत हुई है, आम जनमानस की जीत हुई है, हम सबकी जीत हुई है, पार्टियों की भी जीत हुई है, विपक्ष की पार्टियों की भी जीत हुई है।
लेकिन सरकार ये कह रही है कि जो विपक्ष के पास किसानों का मुद्दा था अब हमने वो खत्म कर दिया, अब जो विपक्ष है कौन सा मुद्दा उठाएगा?
विपक्ष, अरे विपक्ष के पास सारे मुद्दे मुद्दे हैं, सारे मुद्दे हैं, कौन सा मुद्दा नहीं है। बेरोजगारी का मुद्दा है, नौजवान की नौकरी का मुद्दा है। कहा था मोदी जी ने पकौड़ा बेचो। ये हमारे पास मुद्दे तो इतने हैं जो हमने काम किया है। 2017 12 से 17 तक जो हमने काम किया है, हमारा काम बोलता है, अखिलेश का काम बोलता है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का काम बोलता है। हमने जो कर दिखाया है, तीन लाख पाँच हज़ार का आवास एक दिया था हमने, उन्होंने एक देख के देख देख लेते। हमने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आवास देने का काम किया, तीन लाख पाँच हज़ार का है, ये भाई दो लाख का देते। तो हमारे पास तो मुद्दे, हमने लैपटॉप बांटे, हमारे हमने बेरोजगार को रोजगार दिया, हमने बेरोजगारी भत्ता दिया, हमने वृद्धा पेंशन दिया, हमने समाजवादी पेंशन दिया। हमने कौन सा काम साठ वर्ष के लोगों को वो किया, हमने क्या काम नहीं किया, हमने बहुत से काम किए।
किसानों की जीत के लिए किसानों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम किसानों के आभार व्यक्त करते हैं जो जिन किसानों ने अपनी जान की बाजी लगाकर इतने दिन पंद्रह महीना इस गर्मी बरसात जाड़े में उन्होंने अपने न परिवार छोड़ा, घर छोड़ा, बर छोड़ा, जमीन छोड़ी, जायदाद छोड़ी, प्रॉपर्टी छोड़ी, छोड़ के आज धरने पे बैठे थे, रोडों पे निकल आए थे, रोड पर आदमी खड़ा था। मैं उनका आजीवन आभारी रहूंगा। मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ जो हमारे किसान जिनकी मौतें हुई हैं उनको मैं उनकी आत्मा को शांति के लिए आज आज का दिन ऐसा दिन है जिसमें काला कानून वापस हुआ है, मैं उनकी आत्मा को शांति के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ।
तो जिस तरीके से बोला जाता था हिटलर सरकार है, क्या आज हिटलर सरकार की हार हुई है?
आज आज हिटलर सरकार की हार नहीं हुई है। मोदी, योगी और जहाँ जहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, भारतवर्ष की सरकार को तो हिटलर सारी गई, मगर जहाँ जहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार है उनकी भी सरकार अब अपदस्थ होने जा रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद।